डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, हम लोग जिस पिक्चर को देख रहे हैं उससे हम लोगों को समझ में आ रहा है कि यह न्यूटन का पिक्चर है, जिन्होंने गुरुत्वाकर्षण बल के सिद्धांत को खोजा और वे एक महान वैज्ञानिक बने। तो इस चैप्टर में हम लोग इसके बारे में पढ़ाई करेंगे। तो आइए देखते हैं क्या दिया हुआ है इसमें। ये Class 5 का हिंदी बुक है और Ch17 है। इस चैप्टर का नाम है न्यूटन की विज्ञान कथा। तो वे किस तरह से विज्ञान तक पहुँचे, वे किस प्रकार से वैज्ञानिक बने, इसी तरह का इसमें इस चैप्टर में दिया हुआ है, उन्हीं से संबंधित। तो आइए हम लोग पढ़ के देखते हैं। आइजक न्यूटन एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक हो गया है। वह अंग्रेज था, इंग्लैंड के एक गांव का निवासी था। एक साधारण किसान के घर में उसका जन्म हुआ। उसके पिता का देहांत हो चुका था, उसकी माँ भी कहीं चली गई। तो न्यूटन का पूरा नाम आइजक न्यूटन था और वे प्रसिद्ध वैज्ञानिक बन गए थे। वे इंग्लैंड के रहने वाले थे और उनके पिता एक किसान थे, तो उनके मृत्यु बहुत पहले हो चुकी थी। संभवतः वो छोटा थे उसी समय उनकी मृत्यु हो गई और उसकी माँ भी उसको छोड़कर कहीं चली गई थी। तो उसकी दादी थी, उसकी दादी ने इस अनाथ बालक का पालन पोषण किया, गांव की पाठशाला में पढ़ने भेजा। न्यूटन पढ़ने में तेज नहीं था, साधारण था, पर वह पढ़ रहा था, पतंगे भी उड़ा रहा था, चित्र बना रहा था। इस तरह गांव की पाठशाला की शिक्षा पूरी की। जिस तरह से एक साधारण बालक पढ़ाई करता है गांव के स्कूल में, उसी तरह से वे भी पढ़ने में तेज नहीं थे। उसकी दादी उसको पढ़ने के लिए गांव के स्कूल में ही भेज दी और वहीं पे वे अपनी प्राथमिक शिक्षा जो है वो पूरा किए। 12 वर्ष की आयु में वह निकट के नगर में पढ़ने गया। तो बगल में जो शहर था वहाँ पे चला गया। जब 12 वर्ष का हो गया, वहाँ भी दब्बू बना रहा, कॉपियों में चित्र बनाता या कुछ लिखता। एक दिन एक शैतान लड़के ने उसे अकारण पीट दिया। उसके स्वाभिमान को चोट लगी, उसका सीधापन विद्रोह कर उठा। उसने प्रतिशोध लेने का निश्चय किया। इस घटना ने उसके जीवन को बदल दिया। वह साधारण से असाधारण बनने लगा। उसने दादा किस्म के लड़के से बदला ले लिया। साथ ही अपनी पढ़ाई पर मन एकाग्र किया। वह अपनी कक्षा में प्रथम श्रेणी पाने लगा। अब जब वो नगर में, शहर में पढ़ने के लिए गया तो वहाँ दब्बू बन के रहता था। मतलब किसी से ज़्यादा कुछ बातचीत नहीं करना है, किसी से उतना कोई लेना देना नहीं रखता था, अपना पढ़ाई करता था, कुछ पिक्चर बनाता था। इसी तरह से वो पढ़ाई कर रहा था। लेकिन एक बदमाश लड़का जो था, कई बार इस तरह के स्कूलों में बच्चे होते हैं, तो एक शैतान लड़के ने उसकी पिटाई कर दिया। देखा कि ये सीधा साधा लड़का है, अगर पीटते हैं तो क्या फ़र्क पड़ने वाला है, तो उसको पिटाई तो कर दिया। लेकिन वह सीधा तब तक था, लेकिन जब मार खाया तो उसका स्वाभिमान जाग गया कि ऐसा कैसे हो सकता है कि वो कोई हमें पीट दे। इस तरह से तो उससे बदला लेने के लिए सोचा और इस तरह के कई बच्चों से उसने बदला लिया और वह साधारण से असाधारण बनने लगा। पढ़ाई भी उसका जो है अच्छा होने लगा, पढ़ाई में मन लगने लगा, वह अपने क्लास में फर्स्ट आने लगा। सहसा उसकी माँ घर आ गई। जब उसकी माँ कहीं चली गई थी तो अचानक जो है उसकी माँ एक दिन घर आ गई, खेतों की देखभाल करने लगी। अपनी खेती में सहयोग के लिए न्यूटन का स्कूल छुड़वा दिया।
पहले लोग पुराने समय में पढ़ाई को उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया करते थे, जिसके कारण वो काम करवाने के लिए बच्चों से उसकी पढ़ाई को छुड़वा देते थे। आज भी गाँव में ऐसा होता है। तो उसी तरह से न्यूटन की माँ उसको पढ़ाई छुड़वा कर खेती बाड़ी में काम पर लगा दिया। लगा कि न्यूटन के असाधारण विकास में रोक लग गई। तो जिस तरह से उसके अंदर विकास हो रहा था, बदलाव हो रहा था, उस पर रुकावट आ गया। पर न्यूटन खेती में नहीं लग सका, क्योंकि उसका मन उसमें नहीं लगता था। उसका मन नहीं लगता था, उसका मन तो कुछ देखने, कुछ सोचने और कुछ नया करने में प्रसन्न होता था। कुछ वो खोजते रहता था, कुछ नया चीज़ करना चाहता था, तो इसीलिए वो खेती बाड़ी में लग नहीं सका। एक दिन की घटना उसके जीवन में नया मोड़ दे गई। एक बार तूफान आया, तूफान बहुत तेज था। उसकी माँ ने उसे घर का दरवाज़ा बंद करने के लिए भेजा। वह घर में गया पर दरवाज़ा बंद नहीं कर सका। जब इस तरह का घटनाएँ जीवन में कई बार आता है, जब हमारे जीवन में कुछ ना कुछ बहुत बड़ा बदलाव लाता है, उसी तरह से उसके साथ भी हुआ। तो तूफान जो आया, अब उसमें दरवाज़ा बंद करने के लिए उसको भेजा गया, लेकिन दरवाज़ा बंद हो नहीं रहा था। तेज़ तूफान के झटके से दरवाजे के कब्जे टूट गए, टूट चुके थे। जो कब्जे होते हैं दरवाजे में वो टूट गया था, तो जिसके कारण वो बंद नहीं हो रहा था। न्यूटन तो आंधी तूफान में नया प्रयोग कर रहा था। अब वहाँ पे उसको आंधी तूफान मिला तो अब उसका प्रयोग चालू हो गया। वह बार बार खिड़की से कूद रहा था। कूदने के बाद कूद के स्थान पर चिन्ह लगा रहा था। बार बार की कूद से अनुमान हो गया कि हवा का झोंका तेज होने पर कूद लंबी होती है, हवा की गति कम होने पर कूद छोटी होती है। तूफान की गति का माप मिल रहा था। अब वहाँ पे इस तरह का वो प्रयोग कर रहा था। तो इस तरह का जिसके पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिमाग होगा वही ये सब काम करेगा। अगर उसी चीज़ को हम लोग देखेंगे तो क्या बोलेंगे, ये तो कुछ जो है मतलब टाइम पास वाला काम कर रहा है, इससे कुछ तो होने जाने को है नहीं, इस तरह से। लेकिन वो पता लगा रहा था कि तेज़ हवा चलने से उसकी कूद जो है लंबी होती है और जब हवा धीमी हो जाती है तो कूदता जो है वो उतना दूर नहीं कूद पाता है, उससे कम होता है, छोटी कूद होता है। इस तरह से तूफान की गति का माप उसको हो रहा था। विलंब होने पर माँ देखने आई, कूद के दृश्य को देखा, अपना माथा पीट लिया, समझ गई कि इससे खेती का काम नहीं होगा। अब इसी तरह के एक औसत आदमी, एक सामान्य आदमी यही सोच सकता है, उसको देखकर अपना माथा पीट ली। अगर उस जगह पे हम लोग भी रहेंगे तो वही करेंगे कि ये क्या कर रहा है, हम लोगों की समझ से बाहर हो जाएगा। इसलिए न्यूटन को फिर से पढ़ने का मौका मिल गया। जब देखा कि खेती में उसका काम में मन नहीं लग रहा है तो उसको वहाँ से हटा दिया गया और बोला कि जाओ अब तुम पढ़ाई करो, और वह ग्रेजुएट हो गया, मतलब ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर लिया, बीए की पढ़ाई कर लिया। अब तो वह अपनी प्रतिभा से शिक्षकों को भी चमत्कृत करने लगा। अब इतना ज़्यादा उसके पास नॉलेज हो गया कि शिक्षकों को भी कई सारी ऐसी चीज़ें बतलाता था कि शिक्षक आश्चर्य रह जाते थे। कॉलेज की शिक्षा पूरी कर कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में प्रवेश किया। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय इंग्लैंड में ही है। पर प्लेग फैलने के कारण न्यूटन गांव लौट आया। तब तक गणित का नया प्रयोग सामने आ चुका था। अब प्लेग एक खतरनाक बीमारी है, जिस तरह से महामारी फैलती है, जैसे कि आज के समय में कोरोना फैला हुआ है, उसी तरह से समय समय पे महामारी दुनिया में फैलता रहा है। 100 साल, 120 साल, इस तरह का इतने इतने समय अंतराल में महामारी फैलने का खतरा जो हमेशा लगा रहता है। तो उस समय भी प्लेग नाम का बीमारी फैला और वह अपने गांव लौट आया। तो वहाँ पे गणित का प्रयोग करने लगा। गांव में एकांत चिंतन चलता रहा। चिंतन मतलब कुछ ना कुछ वो विचार करते रहता था, कुछ ना कुछ सोचता रहता था। एक बार न्यूटन अपने बाग में बैठकर चंद्रमा की ओर निहार रहा था। सोच रहा था कि चंद्रमा किस आकर्षण बल के कारण सूर्य का चक्कर लगाता है। न्यूटन इस तरह की बातें सोच रहा था, लेकिन एक साधारण आदमी इस तरह की बातें नहीं सोच सकता। वह सोच रहा था कि चंद्रमा किस बल के कारण सूर्य का चक्कर लगाता है। एक साधारण आदमी क्या सोच सकता है? हम लोग सोच सकते हैं कि ये सब भगवान की माया है, भगवान के द्वारा हो रहा है। तो उसी समय बाग के एक पेड़ से सेब नीचे गिरा। उसका ध्यान उस ओर आकृष्ट हुआ। वह सोचने लगा कि सेब नीचे क्यों गिरा, ऊपर की ओर क्यों नहीं गया। इसी घटना और चिंतन का परिणाम है गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत। गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में ये चिंतन, ये विचार जो है, वही वहीं से इसका खोज हुआ है कि ये सेब जो है नीचे गिरा, क्यों नीचे गिरा। हम लोग अक्सर ऐसा ही सोचते हैं, कोई भी चीज़ ऊपर है तो वो तो नीचे गिरेगी, लेकिन क्यों गिरेगी, क्यों गिरा, इसके बारे में ज़्यादातर लोग नहीं सोचते। लेकिन इस तरह की डिफरेंट सोच ही इंसान को अलग बनाता है, जिसे उसके शिष्यों ने प्रस्तुत किया। धरती में गुरुत्वाकर्षण है, इसलिए सेब धरती की ओर खींच गया है। जब यह सवाल उठा कि सेब नीचे क्यों गिरा, तो उन्होंने अपने जो उनके शिष्य थे उन लोगों को इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए कहा। तो धीरे धीरे वो पता करते हुए पता चला कि धरती में एक बल है जिसका नाम है गुरुत्वाकर्षण बल। इसके कारण कोई भी चीज़ जो है वो धरती की ओर खींच जाती है और धरती पे ही गिरती है, इधर उधर कहीं नहीं जाती है। अब न्यूटन साधारण नहीं, असाधारण हो गए। वे कॉलेज में गणित के प्रोफेसर नियुक्त हुए। अब उनमें ऐसी प्रतिभा आने लगी कि साधारण मनुष्य के पास उस तरह की प्रतिभा नहीं होती, इसीलिए वे असाधारण हो गए और कॉलेज में उनको प्रोफेसर के रूप में चुन लिया गया। उन्होंने गणित तथा प्रकाश के क्षेत्र में नए नए अनुसंधान किए। प्रतिष्ठा बढ़ती गई। सन 1705 में सर की उपाधि से विभूषित हुए। वे गणित में और प्रकाश के क्षेत्र में, मतलब फिजिक्स में, कई सारे खोज किए और उनकी प्रतिष्ठा मान सम्मान देश में बढ़ती गई। वे एक बहुत बड़ा वैज्ञानिक, प्रसिद्ध वैज्ञानिक बन गए और 1905 में उनको सर की उपाधि से विभूषित हुए। तो सर की उपाधि, तो ये इंग्लैंड की उपाधि है, इसीलिए सर की उपाधि यहाँ दिया गया। हम लोगों के देश में कुछ ना कुछ इस तरह का हिंदी नियम होगा, इस तरह का नहीं होगा। तो यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो गया है। हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। वन नंबर में पढ़ें और समझें। जैसा कि सभी चैप्टर में शब्दार्थ दिया हुआ है तो इसमें भी दिया हुआ है इस चैप्टर का शब्दार्थ, इसको जरूर आप लोग पढ़ लें। और क्वेश्चन नंबर टू, इन वाक्यों को शुद्ध करें। अब यहाँ पे जो वाक्य दिया हुआ है इसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक है, कुछ ना कुछ गलती है, इसको ठीक करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिए गए शब्दों से खाली स्थानों को भरें। यहाँ पे जो शब्द दिया गया है और जहाँ पे ये उपयुक्त होगा वहाँ पे इसको भरना है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फोर, सोचें और बताएं, जो कि यह इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ।
यह है Ch17 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 में इन वाक्यों को शुद्ध करें। यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया गया है, जो शुद्ध वाक्य है उसको लिखा गया है। आप क्वेश्चन अपने बुक से ले सकते हैं या फिर वीडियो में जो दिखाया गया है वहाँ से ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, दिए गए शब्दों से खाली स्थानों को भरें। तो यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है, आप यहाँ से देखकर भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, सोचें और बताएँ, अंग्रेज वैज्ञानिक का क्या नाम था? Isaac Newton. न्यूटन पढ़ने में कैसा था? न्यूटन पढ़ने में साधारण था। उसका दब्बूपन कैसे मिटा? एक शैतान लड़के ने उसे अकारण पीट दिया, उस दिन से उसका दब्बूपन मिट गया। उसने अपनी कूद से क्या अनुभव किया? उसने अपनी कूद से अनुभव किया कि हवा का झोंका तेज होने पर कूद लंबी होती है, हवा की गति कम होने पर कूद छोटी होती है। वह बाग में बैठकर क्या सोच रहा था? वह बाग में बैठकर सोच रहा था कि चंद्रमा किस आकर्षण बल के कारण सूर्य का चक्कर लगाता है। सेब के नीचे गिरने से कौन सा सिद्धांत सामने आया? गुरुत्वाकर्षण बल का सिद्धांत सामने आया। उसे कौन सी उपाधि मिली? उसे सर की उपाधि मिली। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय कहाँ है? कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय इंग्लैंड में है। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।